Hello students, today we will cover lesson 4 Bhim and the buffalo. Bhim was a poor farmer. Bhim कौन था? एक गरीब किसान था। He lived with his wife. He means वह लिव्ड मीन्स रहता था विद हिज वाइफ अपनी पत्नी के साथ एंड टू चिल्ड्रन और दो बच्चों के साथ इन अ विलेज एक गाँव में। वह अपनी पत्नी के साथ और दो बच्चों के साथ एक गाँव में रहता था। He had a small patch of land. उसके पास ही हैड वह रखता था a small patch of land एक ज़मीन का टुकड़ा। उसके पास एक छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा भी था, थोड़ी सी ज़मीन थी। वेयर ही ग्रू वेजिटेबल्स जहाँ पर वह क्या करता था, वेजिटेबल्स सब्जियों के लिए उगाता था, जहाँ पर वह सब्जियों के लिए उगाता था। हिज टू बुफेलोज उसकी जो दो भैंसें थीं, हिज टू बुफेलोज उसकी जो दो भैंसें थीं, gave milk to the family, gave milk दूध देती थी, टू द फैमिली फैमिली को पीने के लिए। Bhim and his family were happy, Bhim और उसकी फैमिली बहुत खुश थे। And they always thanked God for what they had, और वो हमेशा भगवान के लिए थैंक कहते थे जो कुछ व्हाट दे हैड उनके पास था, जो कुछ उनके पास था। एक स्मॉल पैच ऑफ लैंड था, भैंस थी जो उसके लिए उनके लिए दूध देती थी। इसके लिए वो क्या करते थे, भगवान के लिए बहुत अधिक थैंकफुल थैंक्स देते थे, मीन्स भगवान के बहुत ही आभारी थे। द चिल्ड्रन ग्रू ओल्डर, बच्चे जो बच्चे थे वो क्या होने लगे, बड़े होने लगे, grew older. Bhim needed more money, Bhim के लिए नीडेड मीन्स आवश्यकता थी, मोर मनी और अधिक धन की, to send them to school उन बच्चों को भेजने, स्कूल भेजने के लिए, बच्चों को स्कूल भेजने के लिए भीम के लिए और अधिक धन की आवश्यकता थी। ही एंड हिज वाइफ उसने और उसकी पत्नी ने डिसाइड, डिसाइड किया, निश्चय किया, to sell one, to sell बेच देगा, वन ऑफ देयर बुफेलोज जो उसकी भैंसें थी दो, उनमें से एक के लिए वह बेच देगा। ये उसकी और उसकी पत्नी ने डिसाइड किया।
They were sad, वो बहुत सैड मीन्स दुखी, वो बहुत दुखी थे। To part with the loyal animal, to part अलग होना, विद द लॉयल एनिमल जो वफादार जानवर था उससे अलग होना उनके लिए बहुत ही दुख भरा था। That served them for many years, जिसने सर्व देम उनकी सेवा की थी, फॉर मैनी ईयर्स कई सालों तक, मीन्स दूध देकर उन भैंसों ने कई सालों तक उसकी सेवा की थी, इसलिए उनसे अलग होना उनके लिए बहुत ही दुख भरा था। But they had no other option, लेकिन उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन था नहीं जिससे कि वो पैसे कमा लेते और अपने बच्चों के लिए स्कूल में भेज देते, इसलिए उन्होंने भैंस बेचने का निर्णय किया। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, Bhim set out for the cattle market in the town with his buffalo. Bhim set out to the cattle market, जो जानवरों की मार्केट थी, कैटल मार्केट, जहाँ पर जानवर बेचे और खरीदे जाते हैं, वहाँ के लिए चला दिया टाउन में विद his buffalo, अपनी बुफेलो के साथ, अपनी भैंस के साथ। ऑन द वे, रास्ते में ही मेट अ मैन, उसे एक आदमी मिला, विद अ हॉर्स, जिसके पास क्या था, घोड़ा था। रास्ते में उन्हें एक आदमी मिला जिनके पास एक घोड़ा था। द मैन सेड, उस आदमी ने कहा, फ्रेंड, दोस्त, I want to sell my horse, मैं अपना घोड़ा बेचना चाहता हूँ। सेल मीन्स बेचना, माई हॉर्स अपना घोड़ा, मैं अपना घोड़ा बेचना चाहता हूँ। Would you like to exchange it with your buffalo, क्या आप एक्सचेंज कर लोगे, क्या आप एक्सचेंज करना चाहोगे मेरे घोड़े के लिए अपनी बुफेलो से? क्या आप मेरे घोड़े के लिए अपनी भैंस से एक्सचेंज करना चाहोगे, बदलना चाहोगे? Thank you student.